दो दोस्त आपस में बातें कर रहे थे। पहला दोस्त बोला, भाई ये चौदह तारीख को क्या है? दूसरा बोला, तेरे पास बीबी है या गर्लफ्रेंड? पहला बोला, बीबी है। दूसरा बोला, तो फिर महावीर जयंती है। एक लड़की परेशान सी डॉक्टर के पास आई। डॉक्टर बोले, जी बताइए आपको क्या परेशानी है? लड़की बोली, सर सुबह से उल्टियाँ हो रही हैं। डॉक्टर बोला, क्या खाया था? लड़की शर्माते हुए बोली, प्यार में धोखा। एक बार एक फौजी छुट्टी पर घर आया। उसने घर आकर एक भैंस खरीद ली। फौजी जब भी भैंस को खोलता, हर बार फौजी के हाथ से छूटकर भाग जाती। एक दिन फौजी ने भैंस को बहुत मारा। फौजी की पत्नी बोली, इतना मत मारो, नहीं तो यह दूध नहीं देगी। फौजी बोला, साला मुझे दूध नहीं चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, डिसिप्लिन। नए नए दूल्हा दुल्हन बने प्रेमी जोड़े में जबरदस्त लड़ाई हुई। लड़ाई के बाद प्रेमिका भगवान से बोली, हे भगवान मेरी मदद करो, मैं इनकी लड़ाई से तंग आ गई हूँ। अगर ये गलत हैं तो इन्हें उठा लो, और अगर मैं गलत हूँ तो मुझे विधवा बना दो। आधी रात को पप्पू शराब पीकर सड़क पर जा रहा था। एक पुलिस वाले ने रोक कर पूछा, कहाँ जा रहे हो? पप्पू बोला, शराब पीने से होने वाले नुकसान पर प्रवचन सुनने। पुलिस वाला बोला, इतनी रात को क्या तुम्हारे पिताजी प्रवचन देंगे? पप्पू बोला, नहीं साहब, बीबी देगी। एक लड़का बहुत देर से क्लास में बैठी लड़की को घूर रहा था। जैसे ही नजरें मिली, लड़का बोला, आपकी उम्र क्या है? लड़की बोली, तेईस साल की हूँ। लड़का कुछ सोचकर बोला, पर आपने तो दो साल पहले भी तेईस साल ही बोला था। लड़की बोली, देखा लड़कियाँ अपनी जुबान की कितनी पक्की होती हैं।